नमस्कार, मैं हूँ शशि तुषार शर्मा और आप देख रहे हैं chunav Aaj Tak. केंद्रीय कैबिनेट ने पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को मंजूरी दे दी है और इसके तहत 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली मिलेगी और इस स्कीम से एक करोड़ घरों को मुफ्त बिजली का फायदा मिल जाएगा। आज की चुनावी क्लास में हम बताएंगे कि पीएम सूर्य घर योजना है क्या और इसका फायदा कैसे मिल सकता है। साथ ही ये भी बताएंगे कि योजना का फायदा उठाने के लिए कैसे आवेदन किया जा सकता है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं पीएम सूर्य घर योजना है क्या। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पिछले गुरुवार को पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को मंजूरी दी और इस पर 75,021 करोड़ रुपए का खर्च आएगा। योजना के तहत एक करोड़ घरों की छतों पर सोलर पैनल लगाने के लिए आर्थिक मदद मिलेगी। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया है कि छतों पर सोलर पैनल लगाने और एक करोड़ परिवारों को हर महीने प्रति परिवार 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली की इस योजना को मंजूरी दी गई है। हर परिवार को एक किलोवाट क्षमता के प्लांट्स के लिए तीस हजार रुपए और दो किलोवाट के प्लांट के लिए साठ हजार रुपए सब्सिडी मिलेगी। एक करोड़ घरों को 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिलने के बाद पंद्रह हजार रुपए का सालाना फायदा होगा। इससे सीधे तौर पर पांच से छह करोड़ लोगों के जीवन पर प्रभाव पड़ेगा। केंद्र ने तेरह फरवरी 2024 को यह योजना लॉन्च की थी। हर परिवार के लिए दो किलोवाट तक के rooftop solar प्लांट पर 60% सब्सिडी मिलेगी। इसके बाद अगले एक किलोवाट पर 40% और सब्सिडी मिलेगी। मौजूदा बेंचमार्क प्राइसेस पर तीन किलोवाट के प्लांट पर एक लाख पैंतालीस हजार रुपए की लागत आएगी और एक किलोवाट सिस्टम के लिए तीस हजार रुपए, दो किलोवाट के लिए साठ हजार रुपए और तीन किलोवाट या इससे अधिक के सिस्टम के लिए अठहत्तर हजार रुपए की सब्सिडी की व्यवस्था इस योजना में की गई है। सब्सिडी के बाद बाकी की जो रकम है वो भी कम ब्याज दर पर बैंकों से मुहैया कराने का इंतजाम किया गया है। इस कर्ज पर बैंक रेपो रेट के ऊपर अधिक से अधिक शून्य दशमलव पांच प्रतिशत ब्याज ही चार्ज कर पाएंगे। फिलहाल रेपो रेट है छह दशमलव पांच प्रतिशत। इस स्कीम के तहत लाभ उठाने के लिए आपको P M Suryaghar dot G O V dot in पर रजिस्टर कराना होगा। सब्सिडी के लिए नेशनल पोर्टल के जरिए आवेदन करना होगा। वहां दिए गए वेंडर्स में से लोग अपने पसंद के वेंडर को चुन पाएंगे जो rooftop solar इंस्टॉल करेगा। वेंडर की ओर से इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद डिस्कॉम द्वारा नेट मीटरिंग की जाएगी। सर्टिफिकेट पोर्टल पर अपलोड कर दिया जाएगा और सब्सिडी सीधे संबंधित व्यक्ति के बैंक खाते में भेज दी जाएगी। नेशनल पोर्टल पर लोगों को जानकारी दी जाएगी जिसकी मदद से वो अपनी जरूरत के हिसाब से सिस्टम साइज चुन पाएंगे। बेनिफिट कैलकुलेशन और वेंडर की रेटिंग से पता करने में भी पोर्टल सहायता करेगा। सरकार का मानना यह है कि स्कीम से आरडब्ल्यूए को भी फायदा होगा, डिस्कॉम को आधारभूत ढांचा अपग्रेड करना होगा और भारत सरकार उसको इंसेंटिव देगी। पंचायती राज संस्थाओं में भी लाभ होगा। केंद्र सरकार के सभी भवनों पर 2025 तक rooftop सोलर पैनल लगा दिया जाएगा। भारत में तैयार किए गए मॉड्यूल को ही इस योजना में शामिल किया जाएगा और इस योजना से सीधे तौर पर 17 लाख लोगों को रोजगार के मौके भी मिलेंगे।
लोकसभा चुनाव नजदीक आने के साथ ही विपक्षी पार्टियां केंद्र सरकार को महंगाई और बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर घेरने की रणनीति बना रही हैं। पीएम सूर्य योजना से एक तो आप आम लोगों को बिजली के बिल में राहत मिल जाएगी, दूसरी तरफ आप देखेंगे कि युवाओं के लिए रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे। चुनावी मौसम में ये योजना विपक्ष के आरोपों का जवाब देने के लिए बीजेपी का एक बड़ा हथियार साबित हो सकती है। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो हमारा चैनल जरूर लाइक और सब्सक्राइब कर दें। चुनाव से संबंधित तमाम जानकारियों के लिए और खबरों के लिए आप देखते रहिए Chunav Aaj Tak को। फिलहाल मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।